फ्रेंड्स, पापड़ आपने कई प्रकार के बनाए होंगे और बहुत प्रकार के खाए भी होंगे, लेकिन आज जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो है आलू के पापड़। मात्र तीन आलू से ही आप सैकड़ों पापड़ बना करके तैयार कर सकते हैं। बहुत ही आसान तरीके से इसे मैं बनाऊंगी। यदि आपको तरीका पता हो तो सैकड़ों पापड़ आप बना करके इजीली तरीके से तैयार कर सकते हैं। सबसे पहले मैं इसका आपको टेक्सचर दिखाती हूँ। इतनी पतली पापड़ बनके ये तैयार होती है। जितनी ही ये पतली है उतना ही वो खाने में भी क्रिस्पी लगती है और कुरकुरे नज़र आती है। देखिए पूरा हाथ का स्किन मेरी हाथ सेकंड तरफ से आपको पूरा नज़र आ रही होगी। बिल्कुल पेपर की तरह ये तैयार होती है। मैं इसे देखिए तल के भी दिखा रही हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए देखिए मात्र तीन आलू की ज़रूरत है। मैं बड़ी साइज़ की भी आलू नहीं ली हूँ, मात्र मीडियम साइज़ की मैं आलू ली हूँ, तीन आलू। तो तो चलिए सबसे पहले आलू को अच्छी तरीके से मैं धो लेती हूँ, क्योंकि इसके स्किन भी काफ़ी गंदी होती है। और जब भी आलू आपको यूज करना हो फ्रेंड्स तो ये देखिए इसी तरीके से सफ़ेद आलू ही आपको यूज करना है और जिसके स्किन काफ़ी पतली होती है। तो देखिए मैं इसके सारे स्किन को हटा रही हूँ, क्योंकि स्किन हटाए बगैर तो पापड़ बनके तैयार नहीं होगी, तो इसलिए स्किन हटाना बहुत ही ज़रूरी है। तो इस तरीके से आप सारे आलू के छिलके को हटा दीजिए और मैं धीरे-धीरे तीनों आलू के छिलके को हटा देती हूँ। और इसे ज़्यादा देर तक बाहर नहीं रखना है, यानी कि बिना पानी के नहीं रखना है, तो इसलिए साथ में पानी भी लेकर रखिए। छीलने के बाद डायरेक्ट आपको पानी में ही डाल देना है। तो ये देखिए मैं तीनों आलू को अच्छी तरीके से छील ली हूँ और पानी में मैं धो भी ली हूँ। तो एक से दो पानी में मैं और इसे धो लेती हूँ। तो ये देखिए मैं तीसरे पानी से धो रही हूँ, काफ़ी अच्छी तरीके से वॉश हो गई है। अब इसे चलिए इसी पानी में मैं इसे पहले काट लेती हूँ, क्योंकि आलू को अब बाहर नहीं रखना है, क्योंकि बाहर रखने से क्या होगी कि आपके पापड़ भी काले बन के तैयार होंगे, क्योंकि आलू काली हो जाएगी। तो इसलिए पानी के बाहर आपको आलू को नहीं रखना है। तो ये देखिए मैं सभी आलू को अच्छे से काट ली ली हूँ और इसे दो तीन पानी में वॉश करना है, जिससे जितने भी सफ़ेदी स्टार्च हो फ्रेंड्स वो सभी निकल जाए। इससे पापड़ आपके काफ़ी ही क्रिस्पी और कुरकुरे बनके तैयार होगी। तो चलिए मैं धो ली हूँ और एक मिक्सी जार ली हूँ और उसमें सभी आलू को डाल देती हूँ, जिससे फाइन पेस्ट बनाना है। तो देखिए एक कप पानी का यूज कर रही हूँ, जिससे काफ़ी अच्छे तरीके से ग्राइंड भी हो जाए और ज़्यादा क्वांटिटी में मेरी जूस भी निकल के तैयार हो जाए आलू के। तो चलिए ये देखिए मेरी ग्राइंड हो गई है। तो कितनी अच्छी तरीके से मेरी ये सभी जूस निकल गई है। तो ये देख सकते हैं कि फाइन पेस्ट ये मेरी बनी है। और चलिए अब इसे एक लेती हूँ छन्नी, उसके ऊपर मैं डाल देती हूँ।
और अब ये चेक करना है कि यदि किसी तरह का इसमें टुकड़े बच गई हो आलू के तो उसे निकाल देना हो, क्योंकि पापड़ बनाने के लिए काफ़ी फाइन प्यूरी लेना है हमको, प्यूरी लेना है घोल, और ज़रा सा भी कुछ नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए चम्मच की मदद से सभी जूस को मैं निकाल लेती हूँ। यदि कोई तरह का टुकड़े बच गई होगी तो उसे भी मैं साइड कर दूँगी। तो इस तरीके से पानी में डुबाते जाइए छलनी को और क्लियर करते हुए निकाल ली हूँ मैं सभी को। देखिए अच्छे तरीके से मेरी सारी जूस निकल गई है। तो देखिए थोड़ी देर छोड़ दीजिए तो नीचे जाकर बैठ जाती है। तो जब आप मेज़रमेंट लेंगे तो उसके पहले अच्छे तरीके से इसे मिक्स कर लीजिए, क्योंकि क्या होता है कि आलू के सारे पल्प नीचे जाकर बैठ जाएंगे और पानी ऊपर की ओर रह जाएगी। तो चलिए उसी कप को मैं लेती हूँ जिससे मैं पानी डाली थी और एक कढ़ाई लेती हूँ जिसमें मुझे डाल के बॉईल करना है। इससे आपके दूसरे बर्तन गंदे नहीं होंगे, तो इसीलिए डायरेक्ट कढ़ाई ले लीजिए। तो ये देखिए मैं उसी कप से मेज़रमेंट कर रही हूँ। तो मेरी ये दो कप निकल गई है और ये देखिए मेरी तीसरी कप है, यानी तीन आलू से मेरी तीन कप जूस निकल गई है। काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में निकली है, तो इससे आपके पापड़ भी ज़्यादा बन जाएंगे। तो ये देखिए तीन कप आपके जूस निकली है, तो सेम कप से ही आपको छः कप पानी का यूज करना है, ना इससे कम ना ही इससे ज़्यादा। तो फ्रेंड्स आप पूरा वीडियो वॉच किया कीजिए सभी का भी, जिससे आपको पता चले कि मेज़रमेंट क्या रखा गया है, क्योंकि जब तक अच्छी तरीके से नहीं जानिएगा तो पापड़ अच्छे बन के तैयार नहीं होती है। तो चलिए अब इसे मैं गैस के ऊपर चढ़ा देती हूँ। अभी मैं चढ़ाई नहीं हूँ, तो चलिए मैं अच्छे तरीके से इसे मिक्स करती हूँ। अब कढ़ाई को मैं गैस के ऊपर चढ़ा दी हूँ। तो अभी आप देख रहे होंगे कि लाल कलर में आपको जूस दिख रही है। अभी गैस का फ्लेम जो है थोड़ी सी हाई हाई पे अभी रखी हूँ। इसके बाद धीरे धीरे आपके जब ये कलर चेंज हो गई, देखिए कलर चेंज हो गई, अब गैस का लो बिल्कुल फ्लेम बिल्कुल ही लो कर दीजिएगा, क्योंकि बहुत जल्द ही ये थिक हो जाएगी और आलू अच्छे से नहीं पकेगी तो आपके पापड़ अच्छी नहीं बनेगी। तो इसलिए अब बिल्कुल ही लो फ्लेम पे इसे पकाना है धीरे धीरे। 20 से 25 मिनट के अंदर आपकी ये घोल अच्छी तरीके से पक के तैयार हो जाती है। तो आप देख रहे हैं कि काफ़ी अब थिक होना शुरू हो गई है। फेन अभी नज़र आ रही है, ये फेन भी आपकी ख़त्म हो जाएगी। अब बहुत ही सुंदर ये पापड़ बनके तैयार हो जाती है। फ्रेंड्स इसे मैं पहचानने के लिए भी बताऊंगी और इसमें एक चीज़ ऐसा मिलाऊंगी जिससे आपके पापड़ पतले होने के बाद भी उतना ही कुरकुरे और क्रिस्पी बनके ये तैयार होगी।
और काफ़ी ही सुंदर बनके तैयार होगी। तो ये देखिए मेरी घोल अच्छी तरीके से पक रही है। इसे मैं चेक करके भी बताऊंगी कि आप किस तरीके से इसे पहचान सकते हैं कि आपकी ये घोल अच्छे से पकी है कि नहीं, क्योंकि पकाना बहुत ज़रूरी है। इससे पापड़ आपके बहुत ही अच्छे बनेगी। तो ये देखिए मैं चलाते जा रही हूँ लगातार, और जब भी चलाइएगा फ्रेंड्स तो नीचे से लेते हुए ही चलाइएगा, क्योंकि छोड़ देने पे क्या होती है कि नीचे बैठ जाएगी। और आप चाहें तो इस पापड़ को मसालेदार पापड़ भी बना सकते हैं या बिना मसाले के भी बना सकते हैं, सिर्फ नमक पे। तो नमक भी देना है तो बहुत ही कम देना है, नहीं तो इससे क्या होगा कि आपके पापड़ नमकीन बन जाएगी। तो ये देखिए मैं पहचानने के लिए आपको बता रही हूँ, यदि बीच में आप लकीर खींचेंगे और झटकने के बाद भी यदि टच नहीं होती है तो समझिए आपके पापड़ बनने के लिए ये घोल तैयार हो गई है। और काफ़ी उबाल भी आ रही है फ्रेंड्स, तो ये भी सेकंड पहचान है पहचानने के लिए। तो चलिए मेरी काफ़ी अच्छी तरीके से घोल तैयार हो गई है। अब नमक मैं इसमें डाल दी हूँ, हल्का सा ही दी हूँ। अब मसाले का मैं यूज नहीं कर रही हूँ, बिना मसाले का ही ये मैं बनाऊँगी। और इसमें एक चीज़ जो डालना है वो मैं लास्ट में डालूँगी और डालने के बाद मैं एक से दो मिनट पकाऊँगी, फिर इसे उतार दूँगी। तो ये देखिए ये है पापड़ खार, जिससे पापड़ आपके बहुत ही क्रिस्पी और कुरकुरे बनके तैयार होगी। एक दो मिनट पकाने के बाद मैं देखिए गैस ऑफ कर दी हूँ। अब इसमें मैं एक चीज़ और मिला रही हूँ जो है कलर। तो मैं इसे ग्रीन कलर में बना के तैयार करूँगी। आप इसे किसी भी कलर में बना सकते इसे रख सकते हैं, लेकिन मैं ग्रीन कलर में बना रही हूँ। तो चलिए मैं कलर मिक्स कर दी हूँ और इस तरीके से एक एक करके सभी पापड़ को बिछा लीजिए। रात भर इसे सिर्फ पंखे के नीचे रहने दीजिए, ओवरनाइट बस आपके पापड़ सूख के तैयार हो जाएगी। तो फ्रेंड्स यदि मेरी ये रेसिपी आप लोग को पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर कमेंट अवश्य कीजिएगा। यदि नहीं भी पसंद आती हो फ्रेंड्स तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि मेरी कमी कहाँ रही है, जिसे मैं सुधारूंगी। आप लोग का कमेंट बहुत ही ज़रूरी होता है हम लोगों के लिए, जिसे और भी अच्छे तरीके से वीडियो बना सकूं, अच्छे तरीके से रेसिपी तैयार कर सकूं। यदि पसंद आए तो लाइक कीजिए, नहीं पसंद आती फ्रेंड्स तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं, बुरा नहीं लगेगी, क्योंकि आप लोग का कमेंट बहुत ही ज़रूरी होती है। तो ये देखिए ओवरनाइट में रखी थी और कितनी अच्छी पापड़ बनके तैयार हो गई है। और इस तरीके से आप अलग-अलग कलर में भी ये पापड़ बना के तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल स्किन की भांति ये पापड़ बनके तैयार हुई है। इसे मैं तल के भी दिखाती हूँ, तलना भी उतना ही आसान है। खाने में ये जितनी स्वादिष्ट लगती है, क्रिस्पी लगती है, तलना भी उतना ही आसान है। सिर्फ डालिए और निकालिए। तो है ना फ्रेंड्स, ये बनाना पापड़ बिल्कुल ही आसान। तो चलिए फ्रेंड्स, यदि मेरी पापड़ की ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर कमेंट अवश्य कीजिएगा।
और अपना इम्पोर्टेंट कमेंट देना बिल्कुल नहीं भूलिए फ्रेंड्स, क्योंकि कमेंट आप लोग का बहुत ही ज़रूरी है, आप लोग का सपोर्ट बहुत ही ज़रूरी है। तो चलिए फिर मैं नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलती हूँ। Take care, bye friends.